बेहद ही स्वादिष्ट और खाने में लाजवाब, बिल्कुल कम Ingredients और बिना उबाले आज हम ये Macaroni pasta बनाकर तैयार करेंगे। इसे बनाने के लिए हमने लिया है Oil. इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक। आप चाहे तो अदरक और लहसुन का paste का भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को आपको हल्का सा भून लेना है, ज़्यादा नहीं भूनेंगे, सिर्फ हल्का सा ही भूनना है। बारीक कटा हुआ हम इसमें Shimla mirch ऐड करेंगे। अगर आपको कोई और वेजीज पसंद हो, गाजर वगैरह, आप वो भी इसमें ऐड कर सकती हैं। इसमें अब हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ टमाटर और इसे अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे, स्वाद अनुसार नमक, half tablespoon red chilli powder, half tablespoon हल्दी पाउडर और इसे भी अच्छे से भून लेंगे। मसाला हमारा अच्छे से भुन जाए इसलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और मसाले को एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे लगभग डेढ़ कटोरी पानी। डेढ़ कटोरी पानी हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हमने Macaroni को बॉईल नहीं किया है। ये देखिए एक कटोरी Macaroni है, इसलिए हमने इसमें डेढ़ कटोरी पानी डाला है। अब हम इसे पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि जो हमारी Macaroni है वो अच्छे से धुलकर साफ़ हो जाए। ये पानी भी अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें सारी Macaroni को डाल देंगे। अब इतने हमारी Macaroni बनकर तैयार हो रही है। आप सभी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए कवर कर कर रख देंगे, लगभग दो मिनट के लिए। दो मिनट में हमारी Macaroni अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगी। ये देखिए एकदम हमारी Macaroni ये अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे चिल्ली फ्लेक्स और साथ में ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा Chat masala. चाट मसाले से Macaroni में बहुत अच्छा टेस्ट निकल कर आ सकता है। आप चाहे तो मैगी मसाला भी डाल सकते हैं। और डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही टेस्टी और कम Ingredients के साथ ये Macaroni pasta बिल्कुल बनकर तैयार है। चलिए सर्व कर लेते हैं। ये पास्ता की रेसिपी बच्चों को बहुत ही टेस्टी लगती है और झटपट से बनकर तैयार भी हो जाती है, क्योंकि हमने इसे बिना उबाले बनाया है। एक बार आप इसे रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें और कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मिलती है एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.